नमस्कार। जैसे कि दोस्तों आप सबको पता है कि यदि आपकी ईमेल आईडी आपके फ़ोन से कई बार हट जाती है तो फिर आप आप वापस उसे लॉगिन करना चाहते हैं। जब आप अपना पासवर्ड दर्ज करते हैं लॉगिन करने के लिए, और पासवर्ड दर्ज करने के बाद में यदि आपके ईमेल आईडी के अंदर टू स्टेप वेरिफिकेशन यदि ऑन होता है तो दोस्तों होता क्या है, आपसे मतलब बैकअप कोड पूछा जाता है कि आप आठ अंकों का बैकअप कोड दर्ज कीजिए। दोस्तों ये आठ अंकों का बैकअप कोड होता क्या है, कैसे आपको मिलेगा कि आप दर्ज कर पाएंगे, इसका क्या सिस्टम है, आपको इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। यदि आपको भी जानना है तो वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। दोस्तों मैं प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. दोस्तों चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको बताता हूं कि बैकअप कोड मिलता कहाँ है। जैसे मान लीजिए आपसे देखिए स्क्रीनशॉट में साइड में दिखा रहा हूं कि इस ईमेल आईडी को लॉगिन करने के लिए आठ अंकों का बैकअप कोड मांग रहा है गूगल। अब बैकअप कोड कहाँ मिलेगा? यदि आपकी वो ईमेल आईडी, मतलब कि यदि वो ईमेल आईडी पहले से ही आपके डिवाइस में, किसी भी डिवाइस में कहीं भी, मान लीजिए एक, एक फ़ोन के अंदर लॉगिन है और दूसरे फ़ोन में आप उसी ए, मतलब ईमेल आईडी को लॉगिन करना चाहते हैं और आपसे बैकअप कोड मांगा जा रहा है, तो दोस्तों ये backup code without email ID के लॉगिन किए आप पता नहीं कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि आप अपनी ईमेल आईडी को लॉगिन कर चुके हैं। अब यहाँ पर हम चलते हैं अपनी उस ईमेल आईडी के अंदर जिसका बैकअप कोड हमें चाहिए। अब यहाँ पर जाएंगे डायरेक्ट, यहाँ पे जाकर यहाँ पे दोस्तों अपनी ईमेल आईडी के अंदर आना है और अपना यहाँ पे क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आपको एक ऑप्शन मिलेगा गूगल अकाउंट, इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड जैसे गूगल अकाउंट पे क्लिक करते हो फिर एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे, इधर साइड स्क्रॉल करोगे तो सिक्योरिटी। अब यहाँ पे सिक्योरिटी पर ऑप्शन आएगा। यहाँ पे जब नीचे जाओगे तो जब नीचे जाओगे तो एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर देखो बैकअप कोड्स, आठ कोड अवेलेबल। कहने का अर्थ है कि आपको गूगल कुछ कोड देता है जब आप ईमेल मतलब अपने टू स्टेप वेरिफिकेशन इनेबल कर लेते हो तो। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये आठ अंकों का बैकअप कोड आप अपनी ईमेल आईडी को बिना लॉगिन किए प्राप्त नहीं कर सकते हैं। यदि आपने भविष्य में, यदि मान लीजिए आपने कभी पास्ट में अपनी ईमेल आईडी को जब बनाया था उस वक्त आपने ये बैकअप कोड कहीं अलग से कॉपी या फिर किसी नोटबुक में लिख रखा है तब तो अच्छी बात है, वरना यदि मान लीजिए आपके पास ये बैकअप कोड बिना मतलब है ही नहीं, तो आप जिस ईमेल आईडी को लॉगिन करना चाहते हो उसी ईमेल आईडी का बैकअप कोड यदि आपको प्राप्त करना है तो आपकी बैकअप कोड बिना लॉगिन किए प्राप्त नहीं हो सकता। और बैकअप कोड आपने पहले कभी पास्ट में कहीं लिख रखा हो तो फिर आपके लिए फ़ायदेमंद है। इसलिए आप अपना बैकअप कोड कहीं लिख कर लिख लीजिए, मतलब रख लीजिए, ताकि वो काम आएगा। क्योंकि बैकअप कोड जो मांगा जाता है उसी ईमेल आईडी का, तो वो ईमेल आईडी आपकी लॉगिन ही नहीं होती, क्योंकि हम तो खुद उस ईमेल आईडी को लॉगिन करना चाहते हैं, लेकिन बैकअप कोड मांगता है तो बैकअप कोड प्राप्त नहीं हो सकता यदि ईमेल आईडी लॉगिन नहीं है तो। अब जब इसके ऊपर आप क्लिक करोगे ना तो आपकी ईमेल आईडी के जितने भी बैकअप कोड होंगे वो सब यहाँ पे अभी आपको शो करेंगे। एक बार आप यहाँ पर बैकअप कोड देखने के लिए अपने फिंगरप्रिंट लगाएंगे। आपको अभी बता देता हूँ, भविष्य में यदि ऐसा कुछ समस्या है उससे पहले ही आप अपना बैकअप कोड कहीं लिख कर रख लीजिए, आपके लिए फ़ायदेमंद रहता है, वरना जिस दिन कुछ दिक्कत आएगी तो फिर आपकी ईमेल आईडी चली जाएगी।
तो यहाँ पर देखो आपको कुल मिला के one two three four five, मतलब कुल मिला के दस बैकअप कोड आपको गूगल जनरेट करके देता है। और इन दस के दस कोडों को आप क्या करना है, आप समय समय पर यूज करते रहेंगे। जैसे दो कोड यूज हो गए हैं तो ऐसा यहाँ पे ऐसा दिखाएगा, ठीक है। और यहाँ पर इसीलिए गूगल क्या कहता है, यहाँ पर देखो कि आप अपने इस बैकअप कोड का प्रिंट निकाल लो या फिर डाउनलोड कर लो। इसीलिए कहता है कि आप कहीं अलग से इसको रखे रहो, क्योंकि जब आपको इसी email ID का लॉगिन करना होगा और इसी email ID का बैकअप कोड मांगा जाएगा तो बैकअप कोड तो तभी मिलता है जब लॉगिन हो email ID. और इसलिए आप पहले ही रख लो कहीं इसको कोड को लिख कर, ताकि जब भविष्य में जब आप लॉगिन करो कहीं दूसरे डिवाइस के अंदर या फिर कभी भी, तो आपसे जब बैकअप कोड बैकअप कोड मांगे तो आप अपने नोटबुक या फिर जहाँ भी आपने लिख रखा है वहाँ से देखकर आप डायरेक्ट बैकअप कोड दर्ज करो, आप अपनी email ID को लॉगिन कर पाओगे। तो दोस्तों यही तरीका है, आपको बैकअप कोड के बारे में जानकारी देनी थी। ये बैकअप कोड तभी काम आते हैं जब आपकी email ID लॉगिन करने हो और plus two step verification enable हो और आपने बैकअप कोड पहले से ही कभी लिख रखा हो। तो दोस्तों आपको यही छोटी सी जानकारी देनी थी। आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी और वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और दोस्तों यदि आपको अ, मतलब email ID के लॉगिन करने से रिलेटेड कोई भी समस्या आ रही हो तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं उसके ऊपर भी वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, हम इसी प्रकार की नॉलेज वीडियो लेकर आते रहते हैं।